क्या bina grammar सीखे english बोल सकते हैं? Guys ये सवाल तो कॉमन है, लेकिन इसका जवाब जल्दी नहीं मिलता। लेकिन अगर आप इस वीडियो में बने रहें तो आपको जवाब भी मिलेगा, साथ ही साथ मैं आपको सॉल्यूशन भी दूंगी कि आपको करना कैसे है। अगर आप बोलना चाहते हैं english तो आज की ये वीडियो आपके लिए कमाल का काम करेगी। क्या bina grammar सीखे english बोल सकते हैं? ज़्यादातर लोग बोलते हैं कि ऐसा नहीं है, ठीक, आप bina grammar सीखे english नहीं बोल सकते। लेकिन मैं आपको बता दूं, इस सवाल का जवाब है यस, जी हाँ, बिल्कुल बोल सकते हैं और बहुत ही आसानी से बोल सकते हैं। मतलब अगर आपको ज़रा सा भी डाउट है तो उसे निकाल कर फेंक दीजिए, क्योंकि bina grammar सीखे english हर कोई बोल सकता है। आप एक बात सोचिए कि जो लोग अध्ययन में अच्छे होते हैं, जिनका पढ़ाई में मन लगता है, क्या सभी ऐसे होते हैं जिनका पढ़ाई में मन लगता है? एक बार सोचिएगा, अगर क्लास में पचास बच्चे हैं तो क्या सबका पढ़ने में मन लगता है? मोस्ट प्रोबेबली आपको जो मिलेगा वो ये होगा कि पैंतालीस लोगों का मन नहीं लगता, सिर्फ पाँच लोगों का मन लगता है। तो क्या सिर्फ यही पांच लोग english बोल सकते हैं? क्योंकि ग्रामर तो उन्हीं की अच्छी होगी ना जिनका पढ़ने में मन लगता है। बाकी जिनका नहीं लगता, क्या वो पैंतालीस english नहीं बोल सकते? बोल सकते हैं, हंड्रेड परसेंट बोल सकते हैं। जो तरीका मैं आपको बता रही हूँ उस हिसाब से पचास के पचास बच्चे english बोलेंगे और बहुत ही अच्छे english बोलेंगे और बहुत ही आसानी से english बोलेंगे। Guys, आज जैसा कि आप जानते हैं है Day 3. क्या है? आज Day 3 है। ये एक सीरीज़ का पार्ट है। डे 1 में मैंने जो चीज़ आपको बताई है उसे सुनकर, उसे देखकर आप डे 1 से ही english बोलना शुरू कर देंगे। साथ ही साथ डे 2 भी देखना मत भूलिएगा, तो डे 1 डे 2 ज़रूर से देखिएगा। आज जो मैं आपको बता रही हूँ ये साबित कर देगा कि bina grammar सीखे आप english बोल सकते हैं। Guys, बस आप वीडियो में एंड तक बने रहें। My name is Kanchan, you are watching me on English Connection. Let's begin. Guys, एक बार गौर कीजिएगा, जब आपने thank you सीखा और उसके अलावा जब आपने सॉरी सीखा, तो क्या आपने ये सोचा कि ये किस टेंस का सेंटेंस है या फिर किस टाइप का सेंटेंस है? जब आपने नाइस टू मीट यू सीखा तो क्या सीखा कि जब ऐसे सिचुएशन हो तो हमको यही बातें बोलनी है। तो अगर आपकी कोई मदद करे तो थैंक यू बोलेंगे आप, आपसे कोई गलती हो जाए तो आप सॉरी बोल देते हैं, आप किसी से मिलते हैं तो नाइस टू मीट यू बोलते हैं, और किसी से विदाई लेते वक्त आप बोल देते हैं नाइस मीटिंग यू। बस इतना ही तो आसान है। मतलब अगर आपने ये समझ लिया कि कब कहाँ क्या बोलना है तो आसान हो जाएगा। इसमें आपको ग्रामर की टेंशन लेने की ज़रूरत कहाँ है। तो इसी तरीके से अगर आप ढेरों फ्रेजेस और सेंटेंसेस सीख लें जिसके आगे पीछे आपको कुछ भी जोड़ना नहीं है, आपको ये बात बोलनी है, इस सिचुएशन में आप उसको एज इट इज़ बोल दें, तो बस काम आसान हो जाएगा, ग्रामर की टेंशन नहीं लेनी है। तो आज जो आप सीखने वाले हैं वो हैं हंड्रेड सेंटेंसेस। कैसे सेंटेंसेस हैं ये?
ये सेंटेंसेस ऐसे हैं जिनमें आपको इनके आगे क्या जोड़ना है, पीछे क्या जोड़ना है, इसकी टेंशन नहीं लेनी है। छोटे-छोटे ऐसे सेंटेंसेस हैं जो फ्रेज का काम करते हैं। मतलब जैसे आपने थैंक यू और सॉरी सीखते वक्त ज़्यादा टेंशन नहीं ली, वैसे इन्हें सीखते वक्त भी आपको टेंशन नहीं लेनी है। ये ईजिली आपको याद हो जाएंगे। अगर आप इसी वीडियो को दो बार देख लेते हैं, बल्कि एक बार भी देखेंगे तो भी याद हो जाएगा। जैसे आपको कहना हो मुझे ऐसा लगता है, तो आप बोलेंगे आई थिंक सो। सिंपल। तो ऐसे छोटे छोटे सेंटेंसेस, तो जब आपको बोलना हो मुझे ऐसा लगता है तो आप बोल देंगे आई थिंक सो। अगर आपको बोलना है मुझे ऐसा नहीं लगता है तो आप बोल देंगे आई डोंट थिंक सो। ऐसे ही सेंटेंसेस सीख के आप बोलना शुरू कर देंगे। अब बात आई क्या हमें रटना है? रटिए मत, इनकी तैयारी कीजिए। मतलब जब मौका मिले आपको इन्हें बोलना है और इस वीडियो में भी आपको बोलकर प्रैक्टिस करनी है। तो जब आप बोलने लगेंगे ये छोटे-छोटे सेंटेंसेस तो आपकी आदत बनती जाएगी। देखिए english बोलने में सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम आती है वो है झिझक, ठीक, हेजिटेशन। आप झिझकते हैं बोलने में, आपको ये लगता है कि मैं कैसे बोलूँ। जैसे ही आप देखते हैं सामने वाला जो है वो बहुत अच्छी english नहीं बोल पाता, तब तो आप कोशिश करते हैं। जैसे ही आपको दिखता है कि सामने वाला english अच्छी बोल रहा है तो आप बोलते ही नहीं हैं इस डर से कि कहीं मैंने मिस्टेक कर दी तो वो क्या सोचेगा। तो गाइस जब आप इन छोटे-छोटे सेंटेंसेस को बोलकर प्रैक्टिस करेंगे और इन्हें कॉन्वर्सेशन में ले आएंगे तो आपकी ये जो हेजिटेशन है ये भाग जाएगी और आप ईजिली english बोलने लगेंगे। तो बस यही काम करना है, प्रैक्टिस करना है साथ में। तो चलिए अब जैसे आपके सामने ये सेंटेंस है तो पहले मैं हिंदी बोलूँगी, फिर english बोलूँगी और फिर english को दोबारा बोलूँगी। तो जब दोबारा बोलूँगी आपको साथ में बोलना है। अब क्या, व्हाट नाउ, व्हाट नाउ। आगे क्या, व्हाट नेक्स्ट, व्हाट नेक्स्ट। क्या करें, what to do, what to do. क्या बात है, व्हाट्स रॉन्ग, व्हाट्स रॉन्ग। किस लिए, व्हाट फॉर, व्हाट फॉर। क्या है, what is it, what is it. कितनी गंदगी है, what a mess, what a mess. क्या उपाय है, what an idea, what an idea. TV पर क्या आ रहा है, what's on TV, what's on TV. मुझे ऐसा लगता है, I think so, I think so. मुझे भी ऐसा लगता है, I think so too, I think so too. मुझे ऐसा नहीं लगता, I don't think so, I don't think so. Guys अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्दी से वीडियो को लाइक करें। साथ ही साथ अगर आप चैनल पर नए हो, अभी तक सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब करना बहुत ज़रूरी है। सो नीचे रेड कलर का बटन आ रहा होगा, उसे क्लिक करके सब्सक्राइब करें। उसके बाद आने वाले बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि नोटिफिकेशंस बिल्कुल आपको टाइम पर मिल जाएं और आप टाइम पर मेरी वीडियोज़ देख पाएँ। छोड़ो इसे, ड्रॉप इट, ड्रॉप इट। मुझे घर छोड़ दो, drop me home, drop me home. कल मिलते हैं, see you tomorrow, see you tomorrow. बाद में मिलते हैं, see you later, see you later.
एक आध दिन में मिलते हैं। See you in a day or so. See you in a day or so. तुम कहाँ थे? Where were you? Where were you? कहाँ रह गए थे? Where have you been? Where have you been? कैसे हैं आप? How have you been? How have you been? आपसे बात करके अच्छा लगा। Nice talking to you. Nice talking to you. मैं परेशानी में हूँ। I am in trouble. I am in trouble. मज़े करो। Have fun. Have fun. जाने दो। Let it be. Let it be. जाने दो। Let it go. Let it go. रहने भी दो। Forget it. Forget it. संपर्क में रहना। Stay in touch. Stay in touch. ध्यान से। Watch out. Watch out. मुझ पर विश्वास करो। Trust me. Trust me. कोई बात नहीं। No worries. No worries. बहाने बनाना बंद करो। Stop making excuses. Stop making excuses. Guys, अगर आप चाहते हैं कि मैं इस सीरीज़ को कंटिन्यू करती रहूं तो कमेंट सेक्शन में दिल मांगे मोर ज़रूर लिखिएगा और आप क्या चाहते हैं टॉपिक डे 4 के अंदर वो लिखकर मुझे ज़रूर बताइएगा। समझा। आई सी। आई सी। मैं वादा करता हूँ। I promise. I promise. क्या यह तुम्हारा है? Is it yours? Is it yours? मेरे साथ खिलवाड़ मत करो। Don't mess with me. Don't mess with me. क्या हो रहा है? What's up? What's up? उसका पीछा करो। Follow him. Follow him. आपको कामयाबी मिले। Good luck. Good luck. सफल होना। Break a leg. Break a leg. इसे दिल पर मत लो। Don't take it to heart. Don't take it to heart. मैं छोड़ता हूँ। I quit. I quit. मुझे बहुत नींद आ रही है। I am very sleepy. I am very sleepy. मुझे परवाह नहीं है। I don't care. I don't care. मुझे नहीं पता। I don't know. I don't know. जल्दी करो। Hurry up. Hurry up. कोई जानकारी नहीं है। No idea. No idea. कोई सुराग नहीं है। No clue. No clue. मुझे यह पसंद है। I like it. I like it. मुझे ये बिल्कुल पसंद नहीं है। I hate it. I hate it. मुझे आपसे नफ़रत है। I hate you. I hate you. मेरे साथ रुको। Stay with me. Stay with me.
मुझे देखने दो। Let me see, let me see. मुझे समझ में नहीं आ रहा है। I don't understand, I don't understand. मुझे वापस कॉल करना। Call me back, call me back. कोई बात नहीं। Never mind, never mind. बिल्कुल नहीं। Not at all, not at all. थोड़ा सा भी नहीं। Not even a bit, not even a bit. जल्द आ रहा है। कमिंग सून, कमिंग सून। ठीक है। ऑल राइट, ऑल राइट। और कुछ? एनीथिंग एल्स, एनीथिंग एल्स। मैं माफ़ी माँगता हूँ। I apologise, I apologise. मुझे आपसे माफ़ी मांगनी है। I owe you an apology, I owe you an apology. बात तो सही है। Make sense, makes sense. इसे दोहराओ। Repeat that, repeat that. मेरे बात दोहराओ। Repeat after me, repeat after me. जैसा आपको पसंद हो। As you like, as you like. क्या आप व्यस्त हो? Are you busy, are you busy. अंतिम तिथि कब है? When is the deadline, when is the deadline. शांत रहें। कीप काम, कीप काम। सच बताइए। Tell the truth, tell the truth. मैं ईमानदार हूँ। I am honest, I am honest. तुम गलत हो। You are wrong, you are wrong. तुम नहीं। Not you, not you. बहुत देर हो चुकी है। It's too late, it's too late. मुझे इसकी आवश्यकता नहीं है। I don't need that, I don't need that. उचित है। फेयर इनफ, फेयर इनफ। सुनने में तो बहुत अच्छा लग रहा है। That sounds great, that sounds great. कृपया समझिए। Please understand, please understand. निश्चिंत रहें। रेस्ट अश्योर्ड, रेस्ट अश्योर्ड। मैं भाग लूँगा। I'll attend, I'll attend. मैं आऊँगा। I'll come, I'll come. कोई नहीं आ रहा है। Nobody is coming, nobody is coming. क्या आप जा रहे हैं? Are you going, are you going. मैं तैयार नहीं हूँ। I am not ready, I am not ready. मैं तैयार हो रही हूँ। I am getting ready, I am getting ready. चुप रहो। Shut up, shut up. चुप रहना। कीप मम, कीप मम। ऊंचा बोलो। Speak louder, speak louder. और कुछ नहीं। नथिंग एल्स, नथिंग एल्स। बहुत अच्छा। वेरी वेल, वेरी वेल।
मेरी बात सुनो, listen to me, listen to me. मेरी पूरी बात सुन लो, hear me out, hear me out. भोजन परोसो, serve the food, serve the food. मुझे अकेला छोड़ दो, leave me alone, leave me alone. छोड़ो इसे, लीव इट, लीव इट। तेज़ी से खाओ, ईट फास्ट, ईट फास्ट। और तेज़ी से खाओ, ईट फास्टर, ईट फास्टर। खुद पर काबू रखो, control yourself, control yourself. तुम क्या ढूंढ रहे हो? What are you looking for, what are you looking for. मैं इसे कहाँ पा सकता हूँ? Where can I find it, where can I find it. Guys, मेरी माँ कहती हैं शिक्षा दान महादान, मतलब शिक्षा दान से बड़ा कोई दान नहीं होता। तो आप क्यों चूक रहे हैं इस दान को देने से? जल्दी से इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और उन्हें बताइए कि bina grammar सीखे भी english बोली जा सकती है। इससे क्या होगा, इससे ज़्यादा से ज़्यादा लोग english बोल सकेंगे और हम सब साथ में मिलकर आगे बढ़ेंगे, हमारा देश तरक्की करेगा। मिलती हूँ आपसे अगले लेसन में, इसी उम्मीद से कि आप इस वीडियो को शेयर ज़रूर करेंगे। जय हिंद।